हाय, मैं हूं योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
कुछ टाइम से ये खबर सामने आ रही थी कि तमिल फिल्म थड़म का हिंदी रीमेक बनने जा रहा है। तमिल इंडस्ट्री में ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा हिट हुई थी और अब इसका बॉलीवुड रीमेक बनने जा रहा है। जब इस बात की खबर सामने आई तो ऐसा बताया जा रहा था कि इस फिल्म में नज़र आ सकते हैं बॉलीवुड स्टार सिद्धार्थ मल्होत्रा। वेल, अब नए रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि इस फिल्म में सिद्धार्थ मल्होत्रा नहीं बल्कि आदित्य रॉय कपूर नजर आएंगे। जी हाँ, इस फिल्म को बनाने जा रहे हैं भूषण कुमार और मुराद खेतानी। बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग की बात करें तो ऐसा प्लान किया जा रहा है कि इस फिल्म की शूटिंग इस साल सितंबर से शुरू की जाए। बॉलीवुड एक्टर tiger shroff अपने सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं। tiger shroff अपनी अपकमिंग फिल्मों को लेकर काफ़ी ज़्यादा हेडलाइंस पर भी बने हुए हैं, चाहे वो गणपत हो या फिर हीरोपंती 2 हो। इसके अलावा tiger shroff अपने सोशल मीडिया INSTAGRAM पर भी काफ़ी अच्छी फ़ैन फॉलोइंग एंजॉय करते हैं। हाल ही में tiger shroff ने अपने INSTAGRAM पर आस्क मी एनीथिंग का एक टैग शुरू किया और वहीं कई सारे फैंस ने उनसे अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस पूछे, जिसे tiger shroff ने आंसर किया। उनमें से एक क्वेश्चन ये था कि उनकी फेवरेट बॉलीवुड एक्ट्रेस कौन सी है और वहीं सबको ऐसा लगा कि tiger shroff नाम लेंगे उनकी रूमर्ड गर्लफ्रेंड दिशा पाटनी का, लेकिन यहाँ पर उन्होंने दिशा पाटनी का नाम नहीं लिया बल्कि बताया कि उनकी फेवरेट एक्ट्रेस है माधुरी दीक्षित। एक्टिंग से पहले बॉलीवुड एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा मॉडलिंग करते थे, वहीं ट्रेनी असिस्टेंट डायरेक्टर भी थे इस्टेब्लिश्ड एक्टर बनने से पहले। वहीं बता दें कि जब से सिद्धार्थ मल्होत्रा ने इस इंडस्ट्री में स्टूडेंट ऑफ द ईयर से डेब्यू किया था 2012 में, वो एजेंसी मैट्रिक्स एंटरटेनमेंट के साथ काम करते थे। ये 9 ईयर लॉन्ग एसोसिएशन अब ख़त्म हो चुका है रेशमा शेट्टी के साथ। वेल, बता दें कि अब सिद्धार्थ मल्होत्रा ने ये एसोसिएशन जो है उसे ख़त्म कर दिया है और ख़बरों की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि अब सिद्धार्थ मल्होत्रा ज्वाइन कर रहे हैं करण जौहर की टैलेंट एजेंसी। करण जौहर ने हाल ही में फरवरी में इस साल DCA Dharma corner stone agency और इसी को ज्वाइन करने जा रहे हैं सिद्धार्थ मल्होत्रा। बॉलीवुड एक्ट्रेस कृति सनन की फिल्म मीमी नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ होने जा रही थी 30 जुलाई को, लेकिन 4 दिन पहले ही नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हो गई क्योंकि ये फिल्म ऑलरेडी इंटरनेट पर लीक हो चुकी थी, जिसके बाद नेटफ्लिक्स ने ये डिसाइड किया कि वो ये फिल्म 26 जुलाई को ही रिलीज़ कर दे।
कई सारे वेबसाइट्स पर ये फिल्म लीक हो चुकी है और इसे नेटफ्लिक्स ने लाइटली नहीं लिया है। अब वो मीमी के मेकर्स के साथ नेगोशिएट कर रहे हैं अपना डील, क्योंकि वेबसाइट्स पर, रैंडम वेबसाइट्स पर ओवर हाफ मिलियन लोगों ने ऑलरेडी इस फिल्म को देख लिया है, जिसके चलते नेटफ्लिक्स को थोड़ा सा लॉस फेस करना पड़ सकता है। वहीं इसके बाद अब मीमी का जो डील किया गया था नेटफ्लिक्स के साथ, अब उस डील को नेगोशिएट करके थोड़ा कम कर दिया गया है। बॉलीवुड एक्टर अजय देवगन की इमोशनल वीडियो देखकर सोल्जर के ऊपर अक्षय कुमार ने उनको प्रेज किया। अजय देवगन की ये वीडियो शेयर करते हुए अक्षय कुमार ने लिखा, I am not very expressive when it comes to emotions in real life, but this got me in tears. Ajay Devgan, I didn't know you have a brilliant poet in you. किस किस बात पे दिल जीतोगे यार। लेकिन अक्षय कुमार को यहाँ ये पता नहीं था कि ये अजय देवगन ने जो पोयम नरेट किया है वो दरअसल अजय देवगन ने नहीं लिखा है, बल्कि जिसने लिखा है वो है मनोज मुंतशिर। अब इसी के चलते अक्षय कुमार ने अपने मिस्टेक को करेक्ट किया और बाद में ये भी लिखा, Just got to know that the words of the very moving poem are by the amazingly talented Manoj Muntashir, narrated by Ajay Devgan. Recently Bollywood actress Tara Sutaria ने कुछ मोनोक्रोमैटिक पिक्चर्स शेयर किए थे ब्लैक एंड वाइट में। वहीं अब इसके बाद शेयर किए हैं sara ali khan ने ऐसे ही कुछ पिक्चर्स। जी हाँ, sara ali khan ने अपने INSTAGRAM पर सीरीज़ ऑफ पिक्चर्स शेयर किए हैं ब्लैक एंड वाइट पिक्चर्स, जिनमें वो काफ़ी ज़्यादा ग्लैमरस और स्टनिंग नज़र आ रही हैं। इसमें हम देख सकते हैं कि sara ali khan ने एक स्लिट स्कर्ट पहना है और एक ब्लैक कलर का बिकिनी टॉप पहना है और इसी के साथ साथ उन्होंने इन पिक्चर्स को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, काश कभी यूँ हो ना हसरतें ना जुनून हो, तेरा ख्याल हो और तू हो, दिल में बस सुकून हो। केएल राहुल और आथिया शेट्टी दोनों का रूमर्ड रिलेशनशिप काफ़ी टाइम से चलता आ रहा है। हालांकि दोनों में से किसी ने भी इस बात की कंफर्मेशन नहीं दी है कि दोनों डेट कर रहे हैं। वहीं दोनों काफ़ी टाइम से लंदन में हैं और अब जाकर उनकी पहली पिक सामने आई है। दोनों को हम एक साथ एक ग्रुप फ़ोटो में देख सकते हैं। वहीं उनकी पहली पिक सामने आने के बाद लंदन से फैंस के काफ़ी सारे रिएक्शन सामने आ रहे हैं और फैंस इस बात की भी डिमांड कर रहे हैं कि वो अपने रिलेशनशिप के बारे में खुलकर बात करें अपने फैंस और फॉलोअर्स के साथ और अपनी डेटिंग लाइफ को कंफर्म करें। वेल, आतिया शेट्टी के पिता सुनील शेट्टी को इस बारे में काफ़ी खुलकर इंटरव्यूज़ में बात करते हुए देखा जाता है।
हाल ही में बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन ने अपनी अगली फिल्म की अनाउंसमेंट की। कैप्टन इंडिया है फिल्म का नाम। इस फिल्म का पोस्टर कार्तिक आर्यन ने शेयर किया, जिसके बाद फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे। इस फिल्म में कार्तिक आर्यन एक पायलट की भूमिका निभाने जा रहे हैं। वेल, बता दें कि क्योंकि इस फिल्म में कार्तिक आर्यन एक पायलट की भूमिका निभा रहे हैं और चाहते हैं कि उनकी एक्टिंग बिल्कुल ऑथेंटिक लगे और वो एक पायलट के रूप में नज़र आए, इसी के चलते कार्तिक आर्यन सच में प्लेन उड़ाना सीखेंगे। जी हाँ, ये काफ़ी शॉकिंग है, लेकिन ऐसा सच में होने जा रहा है कि कार्तिक आर्यन प्लान कर रहे हैं सच में फ्लाइंग लेसन्स लेने का। अब तक हमने कार्तिक आर्यन को कॉमेडी जॉनर में देखा है और ऐसी फिल्में करके वो अपनी वर्सेटैलिटी प्रूव कर सकते हैं इस इंडस्ट्री में। KGF चैप्टर 2 जब से अनाउंस किया गया है तब से काफ़ी ज़्यादा बज़ में बना हुआ है, लेकिन इस फिल्म की रिलीज़ डेट को लेकर अब तक ऐसी कोई कंफर्मेशन सामने नहीं आ रही थी। कोविड नाइन्टीन के फर्स्ट और सेकेंड वेव के चलते बार-बार इस फिल्म की शूटिंग या तो इस फिल्म की रिलीज़ डेट जो है उसे डीले किया जा रहा था। वहीं बता दें कि अब नए रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म मेकर्स प्लान कर रहे हैं इस फिल्म को इसी साल रिलीज़ करने का। जी हाँ, इस साल दिसंबर में इस फिल्म को रिलीज़ करने की प्लानिंग चल रही है। ये one of the most awaited फिल्मों में से एक है और इसमें हम सुपरस्टार यश और संजय दत्त के बीच फेस ऑफ देखने वाले हैं। बॉलीवुड एक्टर विकी कौशल हमें इमॉर्टल ऑफ अश्वत्थामा में नज़र आने वाले हैं, जिसके प्रिपरेशंस वो काफ़ी अच्छे से कर रहे हैं जिम में वर्कआउट करके। वहीं दूसरी तरफ विकी कौशल के ऑपोजिट नज़र आएंगी sara ali khan. बता दें कि इस फिल्म में सुनील शेट्टी भी काफ़ी अहम किरदार निभा सकते हैं। इसी फिल्म के लिए सुनील शेट्टी टॉक्स में बने हुए हैं फिल्म मेकर्स के साथ। अगर सब कुछ सही रहा तो सुनील शेट्टी भी इस फिल्म के कास्ट को ज्वाइन कर देंगे और वहीं इस फिल्म की शूटिंग इस साल सितंबर से शुरू हो जाएगी, अगर कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन जो है वो स्टेबल रहा तो।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.